जय हिंद साथियों। तो SSC GD constable की नई वैकेंसी 27 अगस्त को आ रही है, तो दो महीने बाद आपकी वैकेंसी आ जाएगी और इस नई वैकेंसी में बहुत सारे नए अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा, क्योंकि इस बार जो टेंथ क्वालिफाई हुए हैं लगभग सभी बोर्ड का रिजल्ट आ चुका है, तो बहुत सारे अभ्यर्थी टेंथ पास हो चुके होंगे, तो उन्हें भी मौका मिलेगा, क्योंकि इस वैकेंसी में जनरल क्वालिफिकेशन केवल टेंथ पास होता है। अगर आप दसवीं पास हैं तो आप इसमें भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर इस बार कितनी वैकेंसी आने वाली है ये लेकर सभी के मन में डाउट बना हुआ है, क्योंकि अभी 2024 वालों को भी कयास है कि शायद अभी इसकी वैकेंसी बढ़ जाए, क्योंकि छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस वैकेंसी इस बार 2024 में आई हुई है और स्टेट वाइड डेटा भी जारी हो चुका है, तो शायद बढ़ने की संभावना कम रहेगी इस बार वैकेंसी। किंतु हमने आरटीआई लगा दी है कि इस बार नई वैकेंसी कितने आने वाली है और अगर वैकेंसी बढ़ेगी तो 2024 में अभी कितने बढ़ सकती है। तो जैसा इसका रिप्लाई आएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रियल जानकारी आगे की एसएससी जीडी से रिलेटेड जो कुछ भी होगा आपको इस चैनल पर मिलेगा। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि टोटल कितनी वैकेंसी SSC GD 2025 में आने की संभावना है, क्योंकि रियल डेटा तो आरटीआई का रिप्लाई आने के बाद पता चलेगा, किंतु कितना आ सकता है, कितना एक्सपेक्टेड है, उसके बारे में बात कर लेंगे। और इस बार Age Limit क्या होने वाला है, क्योंकि जो नए अभ्यर्थी होंगे क्या वो एज में इस बार आ पाएंगे या फिर नहीं, तो क्या Age Limit का क्राइटेरिया है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक वैकेंसी का जो यहाँ पर इनका सर्कल चल रहा है उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो कि 2018 से जहाँ से इसके ऑनलाइन एग्जामिनेशन स्टार्ट हुए थे, तो यहाँ पर देखिए चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन वैकेंसी आई थी 2018 में। तो ये सबसे बड़ी वैकेंसी अब तक थी, चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन वैकेंसी 2018 में आई थी। और 2021 में वैकेंसी कम हो गई, लगभग आधी वैकेंसी हो गई। तो 2021 में फिर से इसकी वैकेंसी आई जिसमें पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पद थे। फिर से लगभग वही पचास हज़ार के अप्रॉक्स वैकेंसी 2022 में आई। यहाँ पर आप देखिए एक बार ज़्यादा वैकेंसी आती है और एक बार कम वैकेंसी आती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शायद इनका ट्रेनिंग का प्रॉब्लम रहा होगा। यहाँ पर जब ज़्यादा अभ्यर्थी हो जाते हैं उसके बाद जो है कम अभ्यर्थियों को लेते हैं। और जैसे जैसे वैकेंसी रिपोर्ट होती है, क्योंकि जैसे जैसे ये वैकेंसी फिल करते हैं उसी क्रम में जो है वो वैकेंसी खाली भी होती है, तो उसी क्रम में वो वैकेंसी रिपोर्ट करते हैं एसएससी को कितनी वैकेंसी वेकेंट है। तो इसीलिए देखिए इस बार भी कम वैकेंसी आई। यहाँ पर SSC GD 2024 में अभी तक छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस वैकेंसी आई। अब देखिए हो सकता है कि शायद ये वैकेंसी अब ना बढ़े, क्योंकि स्टेट वाइज भी डेटा जारी हो चुका है और अभी तक वैकेंसी बढ़ने की कोई भी नोटिस नहीं है, तो वैकेंसी हो सकता है ना बढ़े। अब देखिए अगर ये वैकेंसी नहीं बढ़ती तो इसमें अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिलेगी। अगर ये वैकेंसी बढ़ जाती है तो हो सकता है कि 25 में कम वैकेंसी देखने को मिले। अगर ये वैकेंसी नहीं बढ़ती है तो आप समझ लीजिए कि फिर इसमें जो है पचास हज़ार के आसपास आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है 2025 वाली वैकेंसी में। तो अब अच्छी खासी वैकेंसी 25 में देखने को मिल सकती है, क्योंकि इस बार अगर हम फोर्स वाइज बात करें, इस बार जो छब्बीस हज़ार वैकेंसी आई है तो उसमें सी के बहुत ही कम पद है और सीआरपीएफ में सबसे ज़्यादा पोस्ट होती है, आपको पता होगा, क्योंकि इस बार पिछली बार सीआरपीएफ में ही सबसे ज़्यादा पोस्ट आई थी, इसीलिए पचास हज़ार वैकेंसी हुई थी। और 2021 में भी सीआरपीएफ की कोई पोस्ट नहीं थी, इसलिए इसमें वैकेंसी कम थी। तो इस बार अगर सीआरपीएफ की वैकेंसी नहीं आई है तो अगली बार अच्छी खासी सीआरपीएफ के भी पोस्ट ऐड होके आएंगे। तो इसलिए ये उम्मीद है, पूरी संभावना है 2025 में आपकी वैकेंसी अच्छी खासी होगी, कम से कम चालीस हज़ार प्लस तो वैकेंसी होगी ही होगी, पचास हज़ार प्लस भी जा सकती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं Age Limit के बारे में। तो देखिए इसमें जो जनरल Age Limit होता है वो 18 से 23 साल होता है और इसका जो वैकेंसी आ रही है वो वैकेंसी भले ही अगस्त 2024 में आ रही है, किंतु इसके एज जो काउंट होंगे वो 2025 से काउंट होने की पूरी संभावना है, क्योंकि वैकेंसी 2025 की है, भले ही 2024 में आ रही है, किंतु वैकेंसी जो है वो SSC GD constable 2025 की वैकेंसी है। तो पूरी संभावना है एज जो आपका काउंट होगा वो एक एक दो हज़ार पच्चीस से काउंट होगा, क्योंकि 2024 की अभी जो वैकेंसी चल रही है उसका भी आप लोगों ने देखा था कि वो वैकेंसी नवंबर में आ गई थी, नवंबर 2023 में, किंतु वैकेंसी 2024 की थी, तो उसके जो एज काउंट हुए थे वो एक एक दो हज़ार चौबीस से काउंट हुए थे। तो इसलिए पूरी संभावना है कि इस बार भी आपके जो एज काउंट होंगे वो एक जनवरी 2025 से काउंट होंगे, क्योंकि वैकेंसी 2025 की है। तो यहाँ पर जो एज का लिमिट हो जाएगा, जनरल एज का लिमिट, अगर आपके डेट ऑफ बर्थ दो एक दो हज़ार दो से एक एक दो हज़ार सात के बीच है तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। अर्थात एक जनवरी 2025 तक आप 18 साल के हो जाने चाहिए और 23 साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। बाकी अगर आप ओबीसी से हैं तो आपको 3 साल की छूट मिलती है, अर्थात ओबीसी वाले 26 साल तक, और अगर आप एससी एसटी से हैं तो आपको 5 साल की छूट मिलती है, अर्थात आप 28 साल तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ओबीसी को 3 साल, एससी एसटी को 5 साल का रिलैक्सेशन भी मिलता है। बाकी जनरल Age Limit यही होता है, आप 18 से 23 साल तक जनरल होने चाहिए। बाकी अगर आपके डेट ऑफ बर्थ के रेंज इसके बीच आते हैं तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बाकी कोई डाउट आए कमेंट कर दीजिएगा, जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।